दोस्तों, अगर आपके पास एक पुराना एंड्रॉइड ओएस का टीवी है एंड वो बहुत ही स्लो हो गया है तो ये वीडियो को आप जरूर देखिएगा। Hi friends, this is Bibhu Dutta from sahootechnoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप आपका एंड्रॉइड ओएस का टीवी का परफॉर्मेंस को कैसे एनहांस करेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास एक पुराना एंड्रॉइड ओएस का टीवी है जो कि काफी स्लो हो चुका है, नॉर्मली अगर देखा जाए तो मैक्सिमम एंड्रॉइड ओएस टीवी में आपको टू जीबी का रैम मिलता है एंड सिक्सटीन जीबी का मेमोरी मिलता है। बट 32 इंच का अगर आप टीवी देखेंगे तो उसमें मैक्सिमम वन जीबी का रैम मिलता है एंड एट जीबी का मेमोरी मिलता है। तो ज्यादातर अगर आप देखेंगे 32 इंच का टीवी जिसमें वन जीबी का रैम रहता है वो बहुत जल्दी स्लो हो जाता है। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं या उसका जीयूआई में आप मूव करते हैं तो आपको स्लो बहुत ही फील होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा आप आपका टीवी का परफॉर्मेंस को कैसे एनहांस करेंगे। जैसे कि अगर आप ये स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपका टीवी का परफॉर्मेंस बहुत ही इंप्रूव हो जाएगा। तो हम देर नहीं करेंगे, चले टीवी स्क्रीन के पास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं ओनली आपको दो ही स्टेप बताऊंगा। वो दो स्टेप को अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपका टीवी का परफॉर्मेंस बहुत ही इंप्रूव हो जाएगा। तो पहला स्टेप ये है कि आपको आपका टीवी का सेटिंग में जाना है। जैसे मैं ये जो टीवी में आपको दिखा रहा हूँ, ये टीवी में गूगल टीवी ओएस है। तो नॉर्मली हमारा एंड्रॉइड ओएस का टीवी में एंड्रॉइड 9, 10, 11 वगैरह रहता है, बट उसमें भी आपको एक सेटिंग मिलता है। आपको सिंपल सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग में नीचे आपको एक सिस्टम मिलेगा, उसके अंदर आपको जाना है एंड लास्ट में आपको जाना है अबाउट में। तो ये जो स्टेप्स आपको बताए ये सभी टीवी में आपको मिल जाएगा, मीन्स सभी android TV में आपको मिल जाएगा। तो नीचे आपको जाना है यहाँ पे एंड्रॉइड बिल्ड। जैसे यहाँ पे लिखा है android TV ओएस बिल्ड, तो आपको नॉर्मल मिलेगा ये एंड्रॉइड बिल्ड। तो इसके अंदर आपको कंटिन्यूअस क्लिक करना है। तो ये कंटिन्यूअस क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका डेवलपर ऑप्शन जो है ये एनाबल हो जाता है। तो आपका टीवी में आपको डेवलपर ऑप्शन जो है वो एनाबल हो जाएगा। तो इसमें आपको और एक एक्स्ट्रा सेटिंग मिलेगा जो कि डेवलपर ऑप्शन। तो इसके अंदर आपको जाना है, इसमें आपको कुछ सेटिंग चेंज करना है। तो सिंपल आप आपका टीवी में भी डेवलपर ऑप्शन ये सेम वे में जा सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। तो नीचे आने के बाद आपको आना है विंडोज एनिमेशन स्केल। तो ये जगह में आप मिनिमम इसको 1 में सेट कर दीजिए। जैसे यहाँ पे डिफॉल्ट 1 में है तो आप इसको 1 में सेट कर दीजिए। एंड सेकेंड आपको ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल में जाना है एंड इसमें भी आपको वन एक्स कर देना है। जैसे यहाँ पे मैं वन एक्स रखा हूं तो सिंपल आपको यहाँ पे वन एक्स रख देना है। एंड ये जगह में एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल जो है इसको भी आपको 1 में रखना है। जैसे मिनिमम रहता है पॉइंट फाइव एक्स, तो आपको वन एक्स में यहाँ पे सेट करना है। तो नेक्स्ट आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट में जाना है।
एंड इसमें जाने के बाद आपको एटमोस्ट वन प्रोसेस इसमें ही सेट करना है। जैसे यहाँ पे डिफॉल्ट जो है स्टैंडर्ड लिमिट था तो आपको सेट करना है वन प्रोसेस में। तो उसके बाद बैक करके आपको डेवलपर ऑप्शन से बाहर आ जाना है। अगर आपको ये डेवलपर ऑप्शन को डिसेबल कर देना है तो सिंपली यहाँ पे ऑप्शन रहता है एनेबल डेवलपर ऑप्शन, यहाँ पे आपको ऑन चेक कर देना है। मीन्स आपका मेन्यू से ये जो डेवलपर ऑप्शन है ये डिसेबल हो जाता है। तो अगर आपको फिर से एनेबल करना है तो सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। तो आपको सिंपल यहाँ पे अबाउट में जाना है एंड यहाँ पे जो बिल्ड रहता है इसमें आपको कंटिन्यूस क्लिक करना है तो फिर से वो एनेबल हो जाता है। तो ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आप आपका टीवी को एक बार रिस्टार्ट कर दीजिए। जैसे अगर आप रिमोट का पावर बटन को कंटिन्यूस प्रेस करके रखेंगे तो आपको पावर ऑफ का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ से पावर ऑफ कर सकते हैं या आपका टीवी को रिबूट कर सकते हैं। तो रिबूट कर लेने के बाद आपको और एक स्टेप फॉलो करना है जो कि आपका टीवी का आपको मेमोरी में जाना है। तो यहाँ पे आपको चेक करना है आपका टीवी का मेमोरी कितना है। अगर आपका टीवी का मेमोरी जो है 80% से ज्यादा है तो आप उसको मिनिमम 80% में ही रखिए एंड 20% आपका टीवी का मेमोरी को फ्री रखिए। अगर आपके पास कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जिसको आप यूज नहीं कर रहे हैं, मीन्स बहुत सारे अननेसेसरी एप्लीकेशन है, तो उसको आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। जो एप्लीकेशन रेगुलर बेसिस में आप यूज कर रहे हैं वही एप्लीकेशन को आपका टीवी में रखिए, जो अननेसेसरी एप्लीकेशन है उसको आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो जैसे ही आप अननेसेसरी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देंगे तो आपका टीवी का मेमोरी जो है वो काफी फ्री हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये दो स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप आपका टीवी को चेक कीजिए। प्रीवियस के कंपेयर में आपका टीवी का परफॉर्मेंस टिल डेट में काफी इंप्रूव हो गया होगा। अगर आपके पास भी एक एंड्रॉइड ओएस का टीवी है जिसका परफॉर्मेंस काफी स्लो है तो ये दो स्टेप्स को आप भी फॉलो कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए आपका टीवी का परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ या नहीं। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहिए हमारा channel. Till then stay tuned.